Divya Srijan Spiritual के इस प्रातः सात बजे कथाओं की श्रृंखला में दोस्तों आज हम श्री गुरु अर्जुन देव जी के बारे में जानेंगे। तो अर्जुन देव जी का जन्म 15 अप्रैल पंद्रह ईस्वी को गोइंदवाल में हुआ। माता जी का नाम बीबी भानी और पिताजी श्री गुरु रामदास जी थे। बीबी भानी क्योंकि गुरु अमरदास जी की सुपुत्री थी, इसलिए वो उनके नाना जी लगते थे। जब गुरु अमरदास जी को ये पता लगा कि उनकी बेटी के घर तीसरे बेटे ने जन्म लिया है, तो वो अपने धोते को देखने के लिए गए। पहली दृष्टि देखते ही उन्होंने कह दिया, यह महापुरुष बनेगा। गुरु अमरदास जी अपने इस दोहते को बहुत प्रेम करते थे, इसलिए गुरु अर्जुन वो भी उनके पास जाने के लिए उत्सुक रहते थे। उन्होंने बीबी भानी को भी हिदायत कर दी कि वह बालक को लेकर नित्य उनके पास आया करें। श्री अर्जुन देव जी की आयु उस समय चार वर्ष की थी। वो बड़ी दिलचस्पी से पढ़ते थे और शीघ्र ही राग विद्या में निपुण हो गए थे। उनका गुरुवाणी में बहुत प्रेम था। वह गुरुवाणी को मौखिक याद करके और शाम को अपने पिता श्री रामदास जी को सुनाते। गुरु रामदास जी उनकी राग विद्या की इतनी निपुणता देखकर बहुत प्रसन्न होते। गुरु अमरदास जी ने अपने धोते की सगाई श्री कृष्णचंद्र जो कि मऊ गांव के निवासी थे, उसकी पुत्री से कर दी और विवाह का दिन नियत कर लिया। गुरु घर में विवाह की तैयारियां शुरू हो गई। दरिया ब्यास पर पार करके बारात गांव मऊ पहुंची। सर्वप्रथम गांव का मुखिया गुरु अमरदास जी को आकर मिला और गुरु जी के चरण स्पर्श करके कहने लगा, सतगुरु, हमारी एक प्रार्थना है कि इस गांव की परंपरा है कि दूल्हे को पहले घोड़ा भगाकर एक खूंटी नज़े नेज़े से उखाड़नी पड़ती है। मुखिया ने जंड के पेड़ से बनाए एक खूंटी खेत में स्थापित की हुई दिखाई। सभी बाराती शस्त्रबद्ध थे। उनके पास नज़े, नेज़े और कृपाणें भी थी। गुरु अर्जुन देव को एक नेज़ा दिया गया। उन्होंने नेज़ा पकड़कर अपने घोड़ों को बड़ा तेज दौड़ाया और पहली बार ही खूंटी उखाड़कर गांव के लोगों को चकित कर दिया। बारात वाले गुरुजी के इस जौहर को देखकर बहुत प्रसन्न हुए। वह ये नहीं समझते थे कि ये एक ग्यारह वर्ष का बालक घुड़सवारी में इतना दक्ष दक्ष होगा और ऐसी खूंटी को सरलता से उखाड़ लेगा। ये देखकर गुरु अमरदास जी ने अपने धोते को शाबाशी दी और कहा, तूने यह अलौकिक कारनामा करके दिखाया है। फिर सभी घुड़सवार अपने और पालकी सवार नीचे उतर आए और गांव के चौधरी और बाकी माननीय सज्जनों के साथ पैदल ही चल पड़े।
जब गुरुजी विवाह करके अमृतसर में आए तो अमृतसर की सभी स्त्रियां गुरुजी की नववधू को देखने आईं। उस दिन सारे अमृतसर नगर में दीपमाला की गई। एक बार श्री गुरु रामदास जी ने श्री अर्जुन देव को एक विवाह में शामिल होने के लिए लाहौर भेजा। अर्जुन देव लाहौर चले गए, विवाह में शामिल हुए। विवाह की समाप्ति के बाद वह चूना मंडी अपने पिता के पैतृक घर में आ गए। यहाँ नित्य अर्जुन देव स्वयं कीर्तन और कथा करते। उनकी आवाज़ बहुत सुरीली थी और वह सारे साज बजा लेते थे। गुरु घर के प्रेमियों की तो मौज हो गई। दिन ब दिन संगत की संख्या में वृद्धि होने लगी। उन समयों उस समयों में साईं मियाँ मीर बहुत पूजनीय संत माने जाते थे। बड़े बड़े हाकिमों से लेकर बादशाह तक उन्हें सिजदा कर, करने आते। गुरुजी साईं मियाँ मीर को मिलने के लिए उनके आवास पहुंच गए। साईं जी का गुरु नानक ने के अनुयायियों से प्रेम था। जब उन्हें पता लगा अर्जुन देव अमृतसर नगर बसाने वाले गुरु रामदास के पुत्र हैं तो उन्होंने बड़े प्रेम से अपने पास बैठाया। गुरु अर्जुन देव जी के विचार सुनकर वो इतने प्रभावित हुए कि हमेशा के लिए वो उनके ही हो गए। अर्जुन देव जी अब अक्सर उनके पास जाने लग गए। गुरु जी के वहाँ रहते दो साल से भी अधिक समय बीत गया, लेकिन गुरु रामदास जी ने उनको वापस अमृतसर नहीं बुलाया। उन्होंने बहुत व्याकुल होकर गुरु रामदास जी को तीन चिट्ठियाँ लिखी, उन्हें जिन्हें पृथिया छिपा लेता था। फिर उनके एक विशेष दूत के भेजने पर गुरु रामदास जी ने उन्हें अमृतसर बुला लिया और गुरु गद्दी सौंप दी। भाई मंझ गुरु अर्जुन देव जी का बड़ा श्रद्धालु सिख था। वह नित्य जंगल में जाता और लकड़ियाँ काट कर ले आता। सारा दिन वह किसी न किसी प्रकार की सेवा में लगा रहता। एक दिन जब वह लकड़ियाँ लकड़ियों का गट्ठर उठाकर अमृतसर को आ रहा था तो बड़े जोर की एक अंधेरी आई और चारों तरफ अंधेरा हो गया। उस अंधेरे में वह कुएं में गिर गया, लेकिन उसने लकड़ियों को भीगने नहीं दिया, अपितु अपने सिर पर ही टिका कर ही रखी और स्वयं पाठ करने लग गया। जब वो रात को आवास में न पहुंचा तो दूसरे सिखों को चिंता हो गई और उसे ढूंढने के लिए वो निकल पड़े। एक कुएं में से उन्हें गुरबाणी पढ़ने की आवाज़ आई। जब उन्होंने देखा तो भाई मंझ लकड़ियों का गट्ठर सिर पर टिका कर कुएं में खड़ा पाठ कर रहा था। वो उसी समय गुरु के आवास की ओर भागे और रस्से लेकर आ गए। रस्सा लटका कर उन्होंने भाई मंझ से कहा, रस्सा पकड़कर बाहर आ जाओ। लेकिन भाई मंझ ने कहा, पहले ये सूखी लकड़ियाँ बाहर निकालो, फिर मैं भी निकल आऊँगा। जब गुरुजी को इस घटना का पता लगा तो वह भी कुएं पर पहुंच गए। गुरुजी को कुएं पर देखकर भाई मंझ गुरुजी के चरणों पर नतमस्तक हो गया। गुरुजी ने कहा, भाई मंझ, तेरी कमाई अब सफल हुई है, कुछ मांगो। भाई मंझ ने कहा, गुरुजी मुझे नाम का सिमरन दीजिए। गुरुजी ने प्रसन्न होकर कहा, मंझ पियारा गुरु को, गुरु मंझ पियारा, मंझ गुरु का बोही था, जग लंघ लंघनहारा। भाई मंझ के परिश्रम को मुख्य रखकर गुरुजी ने उन्हें अपने गांव प्रचारक बनाकर भेज दिया। गुरु अर्जुन देव जी ने हरिमंदिर साहिब की तैयारी का प्रस्ताव बनाया। जब हरिमंदिर साहिब की नींव रखने का प्रश्न उठा तो गुरुजी ने नींव रखने वाला सबसे योग्य और उपयुक्त महापुरुष साईं मियाँ मीर को ही चुना। साईं मियाँ मीर हिंदू और मुसलमानों का एक साझा पीर था। उन्होंने 3 अक्टूबर 1588 को ही श्री हरमंदिर साहिब की आधारशिला रखी। साईं मियाँ मीर ने चार ईंटें चारों दिशाओं के मध्य और एक चारों के मध्य नींव के तट पर रखी। फिर गुरु साहिब ने सब मिस्त्रियों को बुलाया और उन्हें हरिमंदिर साहिब के नक्शे के बारे में समझाया। हरिमंदिर साहिब की कुर्सी सरोवर के जल से ऊंची करके मेहराब बनाए गए। पूर्व दिशा की ओर हरि की हर की पौड़ी बनाई गई और चारों तरफ परिक्रमाएं तैयार करवाई गई। गुरु साहिब स्वयं अपना अपनी निगरानी में निर्माण करवाते थे। हरिमंदिर साहिब के निर्माण में पूरे तीन साल लग गए। संपन्न हो जाने पर गुरुजी ने धन्यवाद के तौर पर सूही राग में यह शब्द उच्चारित किया। संता के कारज आपी खलोया, हरि कामू करावणिया या राम। धरती सुहावी तालु सुहावा, विच अमृत जलु छैया राम। श्री हरिमंदिर साहिब का निर्माण हो जाने के बाद नित्य का दरबार यहाँ लगने लग गया। कीर्तनीय कीर्तन करके संगतों को कृतार्थ करने लगे। श्री हरमंदिर साहिब की रचना भी अलौकिक थी। मुसलमान पश्चिम दिशा की ओर शीश निवाते हैं, जबकि हिंदू पूर्व दिशा की ओर प्रार्थना करते हैं, परंतु हरमंदिर के दरवाजे न पूर्व की ओर है न पश्चिम की ओर। चारों दरवाजे ही हर समय खुले रहते हैं और प्रत्येक वर्ण को यहाँ आने की छूट है, किसी को बंदिश नहीं है। भूमि का पट्टा अपने नाम करवाकर गुरु अर्जुन देव जी ने दिसंबर पंद्रह सौ चौरानवे में करतारपुर नगर की नींव अपने कर कमलों से रखी। मोड़ी स्थापित करकी करने की बजाय टाहली का एक बहुत बड़ा स्तंभ स्थापित किया गया। कुछ रिहाइश मकान बनाने के पश्चात गुरुजी ने एक बड़ा कुआं लगवाया। इस कुएं का नाम उन्होंने गगंग गंगसर रखा। जब कुएं का निर्माण संपूर्ण हुआ तो गुरुजी ने सब संगत को आज्ञा की कि अब किसी को गंगा जाने की आवश्यकता नहीं है। इस कुएं में गंगा बहती है। गंगसर का स्नान गंगा के स्नान से भी उत्तम है। एक साधु गंगा नदी में स्नान कर करने जा रहा था। गुरुजी ने उसे बुलाकर कहा, हमारी भी यहाँ लौटा लेते।
जाओ और गंगा नदी के पवित्र जल को हमारे लिए लेते आना। साधु मान गया और गुरुजी का लोटा लेकर हरिद्वार पहुंचा। जब वह स्नान करने लगा तो नदी का तेज प्रवाह लोटे को बहा लेकर गया। साधु फिर खाली हाथ ही गुरुजी के पास पहुंचा। उस साधु ने गंगा जल लाने के बारे में अपनी सारी कहानी गुरुजी को बताई। गुरुजी ने बताया, हमारा लोटा इस कुएं में पहुंच गया है। फिर उन्होंने एक आदमी को कुएं में उतारा और वह लोटा लेकर बाहर आ गया। जब उस साधु ने उस लोटे को देखा, वह वही लोटा था जो गुरु साहिब ने उसे दिया था। यह देखकर वो साधु बहुत चकित हुआ। बाबा बुड्ढा जी का नाम, बाबा बुड्ढा जी का जन्म भाई सुधा जी के घर माता गौरी जी के गर्भ से गांव कत्थू नंगल जिला अमृतसर में सात कार्तिक संवत पंद्रह सौ तिरसठ को हुआ था। छोटी आयु में बहुत बुद्धिमानों वाली बातें करने के कारण गुरु नानक देव जी उसे बुड्ढा कहते थे और उसका नाम ही बाबा बुड्ढा पड़ गया। करतारपुर जाकर उसने गुरु घर की बहुत सेवा की। वह गुरु अमरदास, गुरु रामदास, गुरु अर्जन देव और गुरु हरिगोबिंद जी को तिलक लगाकर गुरु पदवी की स्वीकृति के साक्षी बने। गुरु अर्जुन देव जी के घर काफ़ी लंबे समय से पुत्र पैदा नहीं हुआ था, जिस कारण पृथ्वी चंद बड़ा खुश था कि उसका पुत्र मेहरबान ही गद्दी का उत्तराधिकारी होगा। ये देखकर माता गंगा जी बहुत व्याकुल हुए और उन्होंने पुत्र रत्न की देन बारे प्रार्थना की। गुरु अर्जुन देव जी ने कहा कि बाबा बुड्ढा जी एक बड़े ब्रह्मज्ञानी हैं, उनके पास साधारण वस्त्रों में पुत्र की देन मांगने जाओ। माता गंगा जी गुरु अर्जुन देव जी के कहने पर पुत्र का वर लेने के लिए बाबा बुड्ढा जी के पास खुद भोजन तैयार करके सिर पर उठाकर लेकर गए। जब बाबा बुड्ढा जी ने माता जी को आते देखा तो कहने लगे, आज तो बहुत भूख लगी थी। माता जी अपने बेटे के लिए रोटी लेकर आने लगते हैं। फिर वो मिस्सियाँ रोटी खाने लग गई और प्याज तोड़ने उन्होंने वह दिया कि उनके घर ऐसा बलशाली पुत्र पैदा होगा जो मुगलों के इस तरह सिर फोड़ेगा जैसे मैं यह प्याज कुचल रहा हूँ। बाबा बुड्ढा जी के वर अनुसार छः आषाढ़ संवत सोलह सौ बावन को गुरु हरिगोबिंद जी का जन्म गांव वंडाली में हुआ। ये सूचना मिलते ही परिवार और संगतों में प्रसन्नता छा गई। दूसरी तरफ बाबा पृथ्वी पृथ्वी चंद और उसकी पत्नी कर्मों के हृदय दुखी हो गए, परंतु पृथ्वी चंद कहाँ पीछे हटने वाला था। पृथ्वी चंद एक सपेरे को भेज भेजने लगा। वह सांप का तमाशा दिखाते दिखाते एक जहरीला सांप श्री हरिगोबिंद की ओर छोड़ देता। सपेरा बीन बजाता तमाशा दिखाता गुरुजी के घर पहुंच गया। सभी सेवक और माताजी बालक हरिगोबिंद सहित तमाशा देखने आए। जब सपेरे ने देखा कि बालक सांपों की ओर देखकर हंस रहा है तो उसने एक सांप उसकी तरफ भेजा। साहिबजादे ने सब सांप को देखा तो वो भयभीत नहीं हुआ, अपितु उस सांप को सिर से कसकर पकड़ लिया और धरती को उस सिर रगड़कर वहीं पर मार दिया।
सभी यह आश्चर्यजनक लीला देखकर हैरान हो गए। इसके बाद पृथ्वी चंद ने एक लड़के को कुछ विषयुक्त मिठाई देकर भेजा। उस लड़के को उसने ऐसी कमीज पहनाई जिसके दोनों तरफ जेबें लगी हुई थी। उसने उस लड़के की एक जेब में विषयुक्त मिठाई डाल दी और दूसरी जेब में विषरहित मिठाई डाल दी और उससे कहा कि वह पहले स्वयं शुद्ध मिठाई खा ले, तदुपरांत विषयुक्त मिठाई श्री हरिगोबिंद को खिला दे। लेकिन <clears throat> जब वह लड़का श्री हरिगोबिंद साहिब को मिठाई खिलाने लगा तो वह यह भूल गया कि उसकी कौन सी जेब में विषयुक्त मिठाई थी। इस तरह वह स्वयं विषयुक्त मिठाई खाकर प्राण त्याग कर गया। इसके बाद पृथ्वी ने एक ब्राह्मण नौकर के द्वारा भी श्री हरि श्री हरिगोबिंद जी को मारने की कोशिश की, लेकिन वह ब्राह्मण खुद ही मृत्यु का शिकार हो गया। जब पृथ्वीचंद के सभी वार खाली गए और सारे अमृतसर नगर में यह प्रसिद्ध हो गया कि पृथ्वीचंद गुरु अर्जन देव के सुपुत्र को मारना चाहता है, तो सारा नगर उसके विरुद्ध हो गया। सारी सिख संगतें उस पर थू थू करने लगी और कोई सिख भी उसके पास किसी प्रकार की भेंट नहीं चढ़ाता था। पृथ्वीचंद एक प्रकार भूखा ही मरने वाला था, यदि उसके पास गुरु रामदास जी के समय का चोरी किया लाखों का धन ना होता। जब पृथ्वीचंद ने ये देखा कि सिख संगतें उसके प्राणों के शत्रु बन गई हैं, तो वह अमृतसर नगर छोड़कर अपने ससुराल गांव हेहर चला गया, जो लाहौर के समीप था। एक बार पृथ्वीचंद को यह सूचना मिली कि उसका एक मित्र हाकिम सुलही खां उसके ससुराल गांव हेहर आ रहा है। पृथ्वीचंद ने उसकी बड़ी सेवा की। शाम को पृथ्वीचंद उसे अपने नए चालू किए ईंटों के भट्टे को दिखाने के लिए ले गया। सुलही खां बड़ा घमंडी था और अक्खड़बाज था। उसके पास एक सबसे बढ़िया नस्ल का घोड़ा था। उस घोड़े पर उसे बहुत अभिमान था। जब उसका घोड़ा जलते भट्टे के पास गया तो वह एक पक्षी के उड़ने के कारण डर गया और छलांग लगाकर भट्टे की दीवार फांदकर सुलही खां सहित जलते भट्टे में जा गिरा। पृथ्वीचंद शोर ही मचाता रह गया और सुलही खां जलकर भस्म हो गया। आदि ग्रंथ को संपूर्ण करने में तीन वर्ष लग गए। जब बीड़ संपूर्ण हो गई तो दूर दूर सिखों को संदेश भेजे गए कि भाद्रो शुद्धि एकम संवत सोलह सौ इकसठ को आदि ग्रंथ की बीड़ का प्रकाश श्री हरिमंदिर साहिब में किया जा रहा है। संगतें उत्सुकतापूर्वक पहुंची। गुरु जी ने संगतों को संबोधित करते हुए कहा, यह ग्रंथ संसार सागर पार कराने के लिए एक जहाज बन गया है। जो व्यक्ति भी चित्त लगाकर पढ़े, सुने और विचार करे, वो सहज ही पार हो जाएगा। बाबा बुड्ढा जी के सिर पर रखकर बीड़ को दरबार साहिब लगाया लाया गया। बाबा बुड्ढा जी को प्रथम ग्रंथी नियुक्त किया गया। इस ग्रंथ के, के उस समय नौ सौ पिचहत्तर पृष्ठ थे।
हरिमंदिर साहिब पहुंचकर बीड़ को सजाए गए तख्त पर सुशोभित किया गया और गुरु जी की गुरु जी ने बाबा बुड्ढा जी को वाक्य लेने के लिए कहा। बाबा बुड्ढा जी ने वाक्य लिया। जब गुरु ग्रंथ साहिब को दरबार साहिब में रखा गया तो बाबा बुड्ढा जी ने प्रार्थना की, इस साहिब वाले स्थान पर एक कक्ष बनवाकर उसमें विश्राम करते थे। और बाबा बुड्ढा जी पूछने लगे कि इस ग्रंथ साहिब को रात्रि काल में कहाँ टिकाया जाएगा। गुरु अर्जुन देव जी उस समय तख्त के ऊपर साहिब वाले स्थान पर एक कक्ष के बनवाकर उसमें विश्राम करते थे। गुरु जी ने उस कक्ष में एक नया सुंदर पलंग लगाया और बाबा बुड्ढा जी को कहा कि ग्रंथ साहिब को उस पलंग पर रख जाए। स्वयं गुरु अर्जुन देव जी ने पलंग के निकट धरती पर ही सोने का फैसला कर लिया। सिख संगतें गुरु जी की इस नम्रता को देखकर और गुरु ग्रंथ साहिब की महिमा को देखकर बहुत हैरान हुई। जहांगीर चंदू वाली घटना घटित होने से पहले ही गुरु अर्जुन देव जी को शहीद करने के बारे में मन बना चुका था। वह तो केवल कोई बहाना ही ढूंढ रहा था। बहाना भी उसे उसके पुत्र खुसरो की बगावत करने से मिल गया। खुसरो गुरु अर्जुन देव को अपना मुर्शिद मानता था। जब वह पकड़े जाने के भय से काबुल की ओर भाग जा रहा था तो वह मार्ग में वह तरन तारन का रुका। वह गुरु अर्जुन देव को मिला और लंगर में प्रसाद भी ग्रहण किया। इस तरह बागी खुसरो का गुरु जी को मिलना, गुरु अर्जुन देव को शहीद करने के लिए जहांगीर को एक बढ़िया बहाना मिल गया। पहले आषाढ़ महीने की तपती रेत में बिठाकर यातना दी गई, फिर गुरु जी को उबलते पानी में देग में बिठाया गया, फिर गर्म तवे पर बिठाकर गर्म रेत झुलसे हुए शरीर पर डाले गए। इस तरह पाँच दिन कष्ट दिए जाते रहे। छठे दिन अर्थात 30 मई 1606 ईस्वी को जब गुरु जी शहीद हो गए तो उन्होंने दरिया रावी के तट पर ले गए और उनको उनके शरीर को जल में प्रवाह कर दिया गया।